गर आपको भी एक शेर के साथ कैद कर दिया जाए तो क्या होगा? ये लड़की इस घर में अकेले थी और जैसे ही वो सोकर उठती है उसे घर में शेर दिखता है वो भागने की कोशिश करती है पर खिर्की बंद होती है वो टॉम के कमरे में जाती है तो वहाँ भी उसे कोई नहीं मिलता वो मदद के लिए फोन करती है पर कॉल लग नहीं पाता तबी उसे उपर के कमरे में कुछ आवाजे सुनाई देने लगती है वो में गेट खोलने जाती है पर उसे भी किसी ने बाहर से बंद कर रखा था कैली घर में शेर के साथ कैद थी और बाहर निकलने के लिए खिर्की तोड़ने की कोशिश करती है शेर आवाग सुनकर उसके कमरे में आने लगता है जिससे लड़की दरकर एक पाइप में छुप जाती है और शेर गेट तोड़कर अंदर आ जाता है पाइप के अंदर की गर्मी के कारण कैली के शरीर से एक पसीने की बूंग नीचे गिरती है शेर को ये पता चलते ही वो उस पर हमला करता है लेकिन कैली किसी तरह से खुद को बचा कर एक कमरे में पहुचती है